मुजफ्फरपुर में एक इंजीनियर की कार में भारी मात्रा में नकद बरामद किया गया है। अब तक की गिनती में 18 लाख की बरामदगी की पुष्टि हो चुकी है। हालांकि कार में 30 लाख नकद होने की सूचना है। मुजफ्फरपुर और वैशाली जिले की सीमा पर स्थित फकोली ओपी चेक पॉइंट पर पुलिस ने वाहन जांच के दौरान यह राशि बरामद की है। आरोपी इंजीनियर अनिल कुमार दरभंगा ग्रामीण कार्य विभाग में बतौर अधीक्षण अभियंता कार्यरत है। वे अपने सफेद स्कॉर्पियो से पटना की ओर जा रहे थे। स्कॉर्पियो की डिक्की में एक बैग में राशि रखी हुई थी। फिलहाल अधीक्षण अभियंता से फकोली ओपी पर राशि के संबंध में पूछताछ की जा रही है। इंजीनियर से इतने सारे रुपए का सबूत मांगा गया है। नकद ले जाने को लेकर इंजीनियर नहीं दे पा रहे हैं जवाब। एसएसपी जयंत कांत ने बताया कि पंचायत चुनाव को लेकर नियमित वाहन जांच करने का निर्देश दिया गया है। फकोली ओपी पुलिस पोस्ट पर सुबह से ही ओपी अध्यक्ष की मौजूदगी में वाहन जांच की जा रही थी। इस दौरान एक सफेद रंग के स्कॉर्पियो को भी रोका गया। उस पर सवार व्यक्ति ने खुद को अभियंता बताया, लेकिन इसके बावजूद उनकी गाड़ी की जांच की गई तो डिक्की से नोटों के बंडल से भरा बैग मिला। बरामद नोट पाँच पाँच सौ के है। इतने रुपए गाड़ी में ले जाने को लेकर पुलिस वाहन जांच टीम ने उनसे पूछा तो संतोषप्रद उत्तर नहीं दिया। उसके बाद फकोली ओपी पुलिस ने उन्हें रुपए सहित हिरासत में ले लिया। इंजीनियर अनिल कुमार रुपए के संबंध में किसी प्रकार का कागज नहीं दिखा पाए। इसके बाद उन्हें ओपी लाया गया है। राशि को जब्त कर लिया गया है। एसएसपी वेस्ट सैयद इमरान मसूद ने बताया कि पुलिस को कुछ इंटेलिजेंस इनपुट पहले से ही थे, इसलिए फकौली चेक पॉइंट पर हर एक गाड़ी की गहनता से जांच का निर्देश दिया गया था। बरामद रुपए 18 लाख है, लेकिन अभियंता के पास इस राशि की ऑनरशिप को लेकर कोई जवाब नहीं है। उनसे पूछताछ जारी है। आयकर विभाग के अधिकारियों को इसकी जांच के लिए बुलाया गया है। एसओपी के आधार पर छानबीन की जा रही है। पटना से दरभंगा जा रहे थे अभियंता। जानकारी हो कि अभियंता अनिल कुमार पटना से दरभंगा जा रहे थे। इस क्रम में फकोली ओपी पोस्ट पर वे रुपये के साथ पकड़े गए हैं। बताया जाता है कि यह राशि दरभंगा के ही किसी ठेकेदार का है। हालांकि इसकी आधिकारिक पुष्टि अभी तक नहीं हो सकी है। एसएसपी सैयद इमरान मसूद ने बताया कि पूरी जांच और पूछताछ के बाद पूरी जानकारी सामने आएगी और इसके आधार पर आगे की कार्रवाई की जाएगी। मामले में एफआईआर दर्ज किया जा रहा है।
इस न्यूज के प्रस्तुत करता है city centre the complete multi brand men's wear showroom Subhash Chowk Darbhanga.
branded कपड़ों में US Polo, Flying Machine, Lawman.
Lee exclusive showroom Subhash Chowk और दैनिक कौमी तंजीम न्यूज़पेपर दरभंगा।